कब तक आएगा आंसर की कब तक आएगी काफी सारे अभ्यारती है आल इंडिया लेवर पर एक्जाम हुआ था आफ लाइन पेपर हुआ था साथ जुलाई को पाफी अच्छे तरीकी से पर हो गया था वरने गया पूरे देश में क्या है लीक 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 ही हो रहे थे लेकि अधर 11 से टाट की परिक्षा स्टार्ट हुई थी अधर टीचर बनना चाहते तो डिग्री डिप्लॉमा करने के बाद आपको से टाट क्वालिफाइग करना परता है उसके बाद आपको स्टेट लेवल का एक्जाम देना परता है जब यूपी में हो तो आपको शूपर टेल क्या अधर की कि बात करेंगे चे की कि अभी तो जिसके आपको स्टार की आती है से क्वालिक 15 दिन के अंदर आ जाती थी लेकिन इस बार अभी नहीं आई है 7 को वा ता 22 तारिक हो चुगी है लगबगत वान दिन वोने वाले ही ने तो एक टो दिन में आप देखेंगे आई ह का जुलाई रहा है तो जुलाई का लांस्ट वीक में क्या है आपका की आ जाएगे यह तो कि आपकी क्या है आप देखेंगे अभी आज्याएं में आ जाएगे और रिजल्ट की बात करें सब्सक्राइब कर देखेंगे कि आपका अगस्त का फर्ष्ट वीक होगा कि अगस्त का फर्ष्ट वीक होगा अगस्त के फर्ष्ट के लिए आपकी स्कीन पर होगा तो अगस्त का वेट करें और आपका जो है रिजल्ट आजाएगा से अब वह सीटेट में कुछ बच्छे क्या है कहने कट-off कित्री जाएंगा कट-off नहीं जाती है दोस्तों कट-off नही के लिए वैलिट हो गया है तो इसमें क्या है कि अपका ऑन-lai जो आपका डीजी लोगर एप है वह से आप डाउनलोड कर सकते हैं तो क्या है कि मैं बात कहला था किसकी कट-अफ की बात करें जिसमें कट-फ नहीं होती है पहली बात तो हम करेंगे इसको पासिंग स्कोर कितना होता है तो जनल के लिए आपको क्या है 90 नबर चाहिए होते हैं आप कि इसमें आपका सी एस्टी और आपका ओबस तो आपको क्या है 82 नंबर पर आपका क्या है अगर आप लिया जाता है यह आपका साथ परसेंट चाहिए होता है और आपका परसेंट मार्स चाहिए होते हैं तो आपका क्या है जो भी स्टेट लेवल पर एक्जाम होगा उसमें आप आपका नामंगर करा सकते हैं तो तो सीटेट के रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद आप यूपी में देख सकते हैं कि भर्ती आने के पूरे चांस है बिहार में चल रही है वी पीएसी बोर्ड जगाता तीन अभी कल ही पर आज लाज परिक्षा थी बीपेसी की इसके बाद क्या है टी आरी फ़वर की तेयारी में लगे रहे हैं जिनका नहीं हुआ है बुकाफिसार विचे ऐसे थे जिनके नबबे से कम थे लेकिन उपर देख लेकिन इस वार ऐसा कोई नहीं गया है वो टी आरी 2.0 में हो रहा और आप अगर आप नहीं आते हैं तो अगली परिक्षा होती है दो वार सीटेट की परिक्षा कंडेक्ट कराता है तो बहुत जल्दी इसका नोटिफिकेशन भी आ जाएगा अगर इसके बाद से तमबर में इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा जो एडिशन उसका उनीसवा डिशन आपका आ जाएगा उसके बाद Soup